Pawan Singh का पॉलिटिकल करियर शुरू होते होते ही विवादों के घेरे में घिर चुके हैं। पवन सिंह सोचे भी नहीं होंगे कि पवन सिंह को इतनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। आरा सीट तो फाइनली फुल स्टॉप लग चुका है। नमस्कार, मेरा नाम दयाशंकर ओझा है। आप देख रहे हैं take to Bhojpuri channel YouTube पर और फेसबुक पर आप देख रहे हैं दयाशंकर ओझा पेज। अगर अच्छा लगे तो आपको पेज के साथ, चैनल के साथ जुड़ जाना है। जी हाँ, पवन सिंह अब आरा से चुनाव नहीं लड़ेंगे। दावेदारी साफ साफ R k Singh ने पेश कर दी है और R k Singh ने कहा है कि आरा मैं नहीं छोड़ूंगा। आप वीडियो देख पा रहे हैं, इंटरव्यू बहुत पुराना वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने साफ साफ कहा है कि 10 साल का पूरा मेहनत है आरा के लिए और मैंने आरा का विकास करा है और विकास के नाम पे लोग मुझे चुने हैं। और पवन सिंह साफ साफ क्लियर कर दिया कि पवन सिंह कोई पवन सिंह हो, मैं ही यहां से लड़ने वाला हूं। मतलब आरा का सीन क्लोज है, R k Singh ही चुनाव लड़ेंगे आरा से। अब दो तीन दिन के अंदर पवन सिंह का नाम क्लियर कर दिया जाएगा कि पवन सिंह को सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी। लेकिन अभी सूत्र की माने तो पवन सिंह धनबाद से चुनाव लड़ सकते हैं। धनबाद पे अभी तक फाइनल खबर आ चुकी है आ, सूत्र से, जो कि पवन सिंह की टीम हो गए, कुछ ऐसे लोग जो दिल्ली सचिवालय में बैठे हुए हैं, उनसे खबर आ रही है कि धनबाद सीट पर मोहर मार दिया गया है, ऑफिशियली बहुत जल्द अनाउंसमेंट होगा। लेकिन अभी जो चल रहा है ना, अभी बताना मुश्किल है, क्योंकि कभी लोग आरा को लेके पूरा हंड्रेड परसेंट श्योर बोल देते हैं, फिर अचानक से चेंज हो जाती है, फिर धनबाद बोलते हैं। तो दोस्त, अभी भी जब तक खुद से पवन सिंह आके ऑफिशियली जानकारी ना दे या बीजेपी का सेकंड लिस्ट ना निकले, हम अब विश्वास नहीं कर सकते, क्योंकि लगातार तीन बार टीम ने तीन बार टीम ने बताया ऐसे और फिर हो गया कुछ और। तो इसीलिए जनता को गुमराह करना भी हमारा काम नहीं होना चाहिए। तो दोस्त, अभी तक तो धनबाद का अपडेट है, लेकिन हाँ, आरा से अब पवन सिंह चुनाव नहीं लड़ सकते। आरा में साफ साफ R k Singh ने कहा है कि मैं ही लड़ूंगा और मैंने काम किया है, इसीलिए मैं वोट मांग रहा हूं। और बहुत लोगों का भी मानना है कि पवन सिंह आरा से जीत नहीं पाएंगे। आपको क्या लगता है, अगर पवन सिंह चुनाव लड़ते आरा से, क्या आरा से वो जीत जाते? कमेंट सेक्शन में कमेंट बताइएगा, मैं कमेंट पढ़ूंगा, देखूंगा कि आप क्या सोचते हैं।